जय हिंद छात्रों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि इसी प्रकार आप अपनी निरंतरता बरकरार रखे हैं और एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। जैसा कि सामने देख सकते हैं आप कि नेल्सन मंडेला जी कहते हैं कि शिक्षा सबसे शक्तिशाली हथियार है जिसका उपयोग आप दुनिया बदलने के लिए कर सकते हैं। बिल्कुल सत्य बात है ये। उनका अनुभव कहता है कि अगर व्यक्ति अगर अच्छी तरह से शिक्षित हो जाता है या शिक्षा हासिल करता है तो याद रखिएगा वो जरूर अपनी दृष्टिकोण से, अपनी मानसिकता से है जो दुनिया बदल सकता है। और मनुष्य की प्रकृति है, प्रकृति है जो है वो विकास है। और जैसे जैसे व्यक्ति शिक्षित होता गया, शिक्षा का आशा ये नहीं है कि चार अक्षर पढ़ के शिक्षित हो जाए, हो जाए मतलब हो जाता है व्यक्ति, नहीं। शिक्षा मतलब कि सारी चीज़ों का ज्ञान अर्जित करना, अधिकतर चीज़ों की ज्ञान, ज्ञान का अर्जन करना ही शिक्षा कहलाता है। और शिक्षा जैसे जैसे व्यक्ति सभ्य होते जाता है, थोड़ा थोड़ा शिक्षित होते जाता है, वैसे वैसे उसका विकास होते जाता है। और आप देख सकते हैं कि आद्य ऐतिहासिक काल हमने पढ़ा था और ऐतिहासिक काल की ओर है हम, जब भारत में जो है आपका एक संघर्ष के रूप में सामने आ रहा है और छोटी-छोटी इकाइयाँ जो है विद्यमान हो रही है, छोटी-छोटी इकाइयों के रू-, इकाइयों के रूप में जो है आपका आप राजवंश सामने आ रहे हैं। तो उसी प्रकार अगर हम परीक्षा के दृष्टिकोण से समझें तो हमें जो है शिक्षा को तवज्जो देनी चाहिए हर एक क्षेत्र में। ठीक है, आशा करता हूँ इतनी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। हम लोग स्टार्ट करते हैं प्राचीन भारत का इतिहास, जो हमारा विषय चल रहा है भारत का इतिहास। और प्राचीन पोर्शन हम कवर कर रहे हैं और प्रा-, प्राचीन पोर्शन में हम देख रहे हैं आपका गुप्तोत्तर काल के बारे में। गुप्तोत्तर काल में आज पढ़ने वाले हैं पल्लव वंश। इससे पहले हमने देखा वर्धन वंश। वर्धन वंश में हमने लड़ाई देखी। रिलेट करना है सारी चीज़ों को। रिलेट करने से ऐसा ये है कि हमारे दिमाग में अगर पिक्चर सेट होगा तो आपका हम पेपर हॉल में हमारा प्रेशर कम होगा, और पे-, पिक्चर एक बार सेट हो जाएगा दिमाग में मैप अकॉर्डिंग सारी चीज़ें, तो हमारा पेपर हॉल में सारी समस्याएं दूर हो जाती है। ठीक है, तो इससे पहले हमने देखा <coughs> सॉरी चालुक्य वंश के बारे में। चालुक्य वंश में हमने देखा कि उसने, अ, आपका पुलकेशिन द्वितीय ने किसे हराया, हर्षवर्धन को हराया। और चालुक्य वंश से पहले देखा हमने वर्धन वंश या पुष्यभूति वंश, उसमें थे आपके हर्षवर्धन जो कि दक्षिण भारत विजय प्राप्त करना चाहते थे, लेकिन नर्मदा घाटी क्षेत्र में पुलकेशिन द्वितीय जो कि चालुक्य वंश के शासक थे उन्होंने उसे परास्त किया। और ऐहोल अभिलेख से इसके साक्ष्य प्राप्त होते हैं कि पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को हराया था। ठीक है, और ये लड़ाई क्यों हो रही है, कन्नौज की प्राप्ति के लिए। अभी नहीं हो रही है, लेकिन याद रखिएगा इससे हमें सारी चीजें रिलेट करना है त्रिपक्षीय संघर्ष का। इसके बाद हम पढ़ेंगे, लेकिन याद रखना है कि इस पे तवज्जो देते हुए चलना है। प्रश्न वहां से भी पूछे जाते हैं और प्रश्न यहाँ से भी पूछे जाते हैं। तो पहले एक फॉर्मेट सेट हो जाना चाहिए दिमाग में सारे वंशों के बारे में, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चार बार इस वीडियो को देखें और जो है आपका सारी चीज़ों को अच्छी तरह से याद करें। और याद रखिएगा छात्रों, जो पहली बार बच्चा इस वीडियो को देख रहा होगा उससे निवेदन करना चाहूँगा कि वो सब्सक्राइब करे, देन बेल आइकॉन दबाए और जो है पहले नोटिफिकेशन प्राप्त करे। ठीक है, तो पल्लव वंश के बारे में पढ़ने वाले हैं। पल्लव वंश के बारे में अगर देखा जाए तो याद रखिएगा विष्णु गोप जो है इसके संस्थापक है, लेकिन इनका उल्लेख कम मिलता है, ठीक है। मैं बताया कि ये क्षेत्र जो है थोड़ा सा पेचीदा है, लेकिन विष्णुगुप्त इसके संस्थापक है, ठीक है। कई पुस्तकों में विष्णुगुप्त की चर्चा नहीं है। उसके बाद आते हैं आपके विष्णुगुप्त, और इन्हें ही जो है आपका हम कहते हैं सिंह विष्णु। क्या कहते हैं? सिंह विष्णु ही कहते हैं, कहते हैं इन्हें। तो विष्णुगुप्त की जानकारी मिलती है कि इसके संस्थापक कौन है, सिंह विष्णु। लेकिन जो है आपका अगर डीप जाए तो विष्णुगुप्त जो है पहले संस्थापक रहे हैं। उसके बाद आते हैं महेंद्र वर्मन। महेंद्र वर्मन का पुलकेशिन द्वितीय के साथ लड़ाई हुआ था, याद करो, पिक्चर दिमाग में वापस लेके आओ, ठीक है। आइए एक बार हम नक्शे में देख लें कुछ इस प्रकार से कि मैंने बताया था आप लोगों को कि यहाँ जो है चालुक्य वंश दिखाई दे रहा है, जिनकी राजधानी क्या थी, बादामी या वातापी, ठीक है। तो इस समय यहाँ थे पुलकेशिन द्वितीय, और पुलकेशिन द्वितीय ने आक्रमण किया था पल्लवों पे, और पल्लवों के उस समय शासक थे आपके महेंद्र वर्मन थे उस समय शासक, और महेंद्र वर्मन को पराजित किया था किसने, आपका चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने, और कांची कोंठ की उपाधि धारण की थी, ठीक है। तो वही महेंद्र वर्मन है, ठीक है। करेक्ट कनेक्ट करके चलना है सारी चीजें। वापस आता हूं मैं राजाओं की तरफ, ठीक है। ये दिखाई दिए तो विष्णुगुप्त जो है आपका, सॉरी आपका महेंद्र वर्मन जो है वही महेंद्र वर्मन है जिसे पुलकेशिन द्वितीय ने हराकर कांची कोंठ की उपाधि धारण की थी। फिर उसके बाद यहाँ दिखाई देंगे आपको नरसिंह वर्मन प्रथम, और यहाँ दिखाई देंगे आपको नरसिंह वर्मन द्वितीय। और ये वही नरसिंह देव नरसिंह वर्मन प्रथम है जिन जिन्होंने पुलकेशिन द्वितीय पुलकेशिन द्वितीय को हराया था। फिर से मैप की तरफ लेके चलता हूं आप लोगों को, सॉरी, ठीक है, ये दिखाई दे रहा है। मैंने बताया कि चालू प्रतापी चालुक्य शासक कौन था, पुलकेशिन द्वितीय, जिसने हर्षवर्धन को भी हराया था, और आपका महेंद्र वर्मन जो कि आपका पल्लव वंश के शासक थे। और वही नरसिंह नरसिंह वर्मन प्रथम शासक आते हैं जो कि आपके पल्लव वंश के थे, जिसने आपका पुलकेशिन द्वितीय को पराजित किया और उनको जो है आपका वध कर दिया उनका, ठीक है, जिनके बारे में आगे मैं चर्चा करेंगे। तो एकदम पहले पिक्चर सेट करना है, ठीक है, दिमाग में। उसके बाद है नरसिंह वर्मन द्वितीय, इनके बारे में भी चर्चा होगी। उसके बाद अंतिम शासक आते हैं जिनकी हत्या अपराजित नाम है इनका, दिखाई दे रहा है कि इनका नाम है अपराजित, कि इन्हें कोई पराजित नहीं कर सकता, इसलिए इनका नाम रखा गया होगा। लेकिन इन्हें जो है आदित्य प्रथम जो कि आपका चोल वंश के शासक थे, उन्होंने जो है इन्हें पराजित कर दिया अपराजित को, और पराजित करके आपका चोल वंश की स्थापना कर दी पल्लवों के समक्ष, ठीक है। तो इतना चीज़ हमें याद रखना है, पहले इतने राजाओं के बारे में जानना है कि इसे हमें पढ़ना है। एक बार जो है आप वीडियो रिवाइंड करके देख सकते हैं। देन अब आगे बढ़ते हैं। ओहो, ये पेज कहाँ से आ गया भाई, ठीक है। तो पल्लव, पल्लव की राजधानी क्या रही है, कांचीपुरम। दिखाया मैंने आपको यहाँ मैप में, फिर से दिखाता हूँ मैप। बार बार मैं मैप, मैप क्यों बनाता हूँ, अरे यार मैप बनाना होता है, ये बार बार क्यों हो जाता है, मेरे से हो जाती गलती, ठीक है। देखो पल्लव लोग कहाँ है आपका, कांचीपुरम। कांचीपुरम कहाँ है, तमिलनाडु में, ठीक है। अब यहाँ जो है इसको थोड़ा सा ब्रॉड करके दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। ये तमिलनाडु दिखाई दे रहा है, कांचीपुरम 550 से 750 ईस्वी। विष्णुगुप्त जो है इसके संस्थापक रहे हैं महेंद्र वर्मन। नरसिंह नरसिंह वर्मन प्रथम जो है पुलकेशिन द्वितीय को हराया। नरसिंह और आपका <clears throat> नरसिंह देव नरसिंह वर्मन द्वितीय ने जो है कैलाश मंदिर का निर्माण किया। ज़्यादा मोटा हो गया भाई ये, क्यों नाराज हो जा रही है, ठीक है, कोई बात नहीं, कभी कभी होता है।
तो इसे याद रखना है। और जितना मैं बताया पहले भी कि मैप में जितनी सारी चीज़ें रखी हैं वो इन राजवंशों से वन लाइनर फैक्ट्स हैं, जिसे याद रखना अनिवार्य है। यहाँ से सीधा सीधा प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। आगे बढ़े तो हम लोग कहाँ थे कि कांचीपुरम इनकी राजधानी थी, दिखाई दे रहा है आपका तमिलनाडु में। प्रथम शासक विष्णुगुप्त, ठीक है। प्रथम प्रसिद्ध शासक जो है आपके, इसे इन्हें भी संस्थापक कहा जाता है, कंफ्यूज नहीं होना है। कई पुस्तक में जो है आपको इसे संस्थापक के रूप में दिखाई देगा, लेकिन आपका विष्णुगुप्त जो है पल्लव, आपका प्रथम पल्लव शासक रहे हैं, ठीक है। क्यों रहे हैं? देखो भाई, पहले सामंती व्यवस्था चलती थी और पल्लव के पहले जो है आपका अगर देखा जाए तो पल्लव के ऊपर कौन आक्रमण कर रहे हैं? चालुक्यों को आप आक्रमण कर रहे हैं, तो सामंत रहे होंगे कहीं ना कहीं। तो सामंत के रूप में अगर कोई स्थापित किया है तो वो विष्णुगोप रहे हैं, लेकिन अगर कोई प्रसिद्ध किया है, उसे व्यापक किया है, साम्राज्य विस्तार या वहाँ का उत्थान किया है, तो उस हिसाब से आपका प्रसिद्ध प्रथम शासक या आपका वास्तविक संस्थापक विष्णुगुप्त या आपका श्री विष्णु को माना जाता है। अब श्री विष्णु के दरबारी कवि कौन थे? भारवी, और इनकी पुस्तक को पूछता है किरातार्जुनियम को, ठीक है। तो किरातार्जुनियम किसकी पुस्तक है? भारवी की, और वो किसके दरबारी कवि थे? तो आपके श्री विष्णु के दरबारी कवि थे, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है। फिर द्वितीय प्रसिद्ध शासक कौन आते हैं? महेंद्र वर्मन। महेंद्र वर्मन कौन आपका, जिसे पुलकेशिन द्वितीय ने पराजित किया था और कांचीकोंड की उपाधि धारण की थी, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो पुलकेशिन द्वितीय जो क्या किया था, इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ पी टू, पुलकेशिन द्वितीय, पुलकेशिन द्वितीय जीत गया था और ये हार गया था, ठीक है। इस प्रकार से याद रखना है। तृतीय प्रसिद्ध शासक नरसिंह नरसिंह वर्मन प्रथम, जो कि वाती वातापी कोंड की उपाधि धारण किए थे, और अगर कहा जाए यहाँ वर्सेस लिख देते हैं, ठीक है, तो इस प्रकार से याद होगा युद्ध। तो नरसिंह यहाँ लिख देते हैं आपका, यहाँ नहीं लिखते, यहाँ कंफ्यूज हो जाओगे। तो नरसिंह वर्म, नरसिंह वर्मन प्रथम जो है वर्सेस किसका लड़ाई हुआ भाई? पुलकेशिन द्वितीय का, ठीक है, पुलकेशिन द्वितीय का लड़ाई हुआ। तो पुलकेशिन द्वितीय क्या हुआ, यहाँ पराजित हो गया और नरसिंह वर्मन प्रथम जीत गया। और नरसिंह वर्मन प्रथम जीता तो कहाँ तक के गया वो, आइए दिखाता हूँ, फिर से ये खुल गया भाई, क्षमा चाहूँगा, है ना। तो नरसिंह नरसिंह वर्मन जो है ये इस तरफ क्षेत्र में था, अब जो है वो बादामी वाले क्षेत्र और वातापी वाले क्षेत्र तक के गया। कहाँ, किसको मारने के लिए? पुलकेशिन द्वितीय को। पुलकेशिन द्वितीय का वध किया इसने। अब जो है आपका यहाँ जाएगा तो ये कौन सी उपाधि धारण करेगा? वातापी, बादामी या आपका वातापी, ठीक है, बादामी या वातापी। तो वातापी कोंड की उपाधि धारण किसने की? नरसिंह देव आपका प्रथम ने, यहाँ देख सकते हैं। फिर उसके बाद है <coughs> इसने पुलकेशिन द्वितीय को पराजित किया, जो कि मैंने बताया, महाबलीपुरम शहर बसाया और लंका को जीता, ठीक है, लंका पे आक्रमण किया था ये। यह आपका सप्तरथ मंदिर बनवाया, ठीक है, ये याद रखना है। यहाँ से प्रश्न पूछता है कि नरसिंह देव वर्मा, सॉरी आपका नरसिंह वर्मन प्रथम ने क्या बनाया आपका? सप्तरथ मंदिर बनवाया था, ठीक है। उसके पश्चात आपकी <coughs> उसके बाद आता है आपका वेनसांग कांची गया था इसी के समय में। <coughs> <coughs> सॉरी, है ना, ये कहाँ से आ गया भाई। अब उसके बाद है चतुर्थ प्रसिद्ध शासक है नरसिंहवर्मन द्वितीय, ठीक है। अब ये याद रखना है कि वहां क्या बनाया इन्होंने, देखो भाई कंफ्यूज नहीं होना है, एकदम सारी चीजों को अच्छी तरह से समझना है। मिटाल देता हूं इसको। सप्त मंदिर, सप्तरथ मंदिर बनाया किसने? महाबलीपुरम में। महाबलीपुरम में सप्तरथ मंदिर किसने बनाया? नरसिंह देव, नरसिंहवर्मन प्रथम ने, ठीक है। नरसिंह देव निकल जा रहा है बार बार। अब जो है यहाँ देख सकते हो आप कि आपका नरसिंहवर्मन द्वितीय ने जो है महाबलीपुरम में समुद्र तटीय मंदिर बनाया, ठीक है। वो सप्त रथ मंदिर है, ये समुद्र तटीय मंदिर, तो कंफ्यूज नहीं होना है। फिर उसके बाद है आपका एरावेत्व, एरा, एरावेत्वेश्वर मंदिर, ठीक है। एरावतेश्वर मंदिर जो है आपका किसने बनाया? जबान मेरी कम पलटती कभी कभी, ठीक है। तो कांची में बनाया, किसने बनाया? नरसिंहवर्मन द्वितीय ने। फिर पल्लव वंश का अंतिम शासक कौन था? अपराजित। अपराजित हो गया किससे? आदित्य से, ठीक है, जो कि आपका चोल वंश का शासक था। पल्लव शासक वैष्णव धर्म के पालन करते थे और ब्राह्मण के उन्नति का काल था, ये बिल्कुल सही है। रथ मंदिर का निर्माण, इन्हें रथों का सप्त पैगोडा कहा जाता है। देखो जो रथ मंदिर बनाया है भाई, ठीक है, किसने बनाया? नरसिंहवर्मन प्रथम ने। तो इसे क्या कहा जाता है? सप्त पैगोडा मंदिर, ठीक है। नौवीं शताब्दी में पल्लव शासन के अंत हो गया और आपका तंजौर के चोलों का शासन आ गया, बताया आदित्य ने हरा दिया। अब हाँ तो होता है हमारा प्रश्न सत्र प्रारंभ, ठीक है। तो इतना कंसेप्ट हमें याद रखना है। अब जो है याद रखने वाली चीज है, प्रश्नों से सारी चीजें समझ के, सोच समझ के जो है अपना बनाना है प्रश्न को, ठीक है। अब देखो पल्लव वंश की राजधानी क्या थी? पल्लव वंश की राजधानी सीधा लगा सकते हो आप, कांचीपुरम, ठीक है। वैसे मैपिंग, मैप सब कोई जो है मैप बना के सारी चीज़ें याद रखना है, मैप अकॉर्डिंग सारी चीज़ें याद होनी चाहिए। इन सब छोटे छोटे राजवंशों के से प्रश्न पूछे जाते हैं और कभी भी दिखाई दे देते हैं ऐसे प्रश्न, तो कंफ्यूज नहीं होना है और मैप अकॉर्डिंग सारी चीज़ें याद रखना है, देन क्वेश्चन कर लेना है। प्रश्न क्रमांक दो है हमारा, निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में वेनसांग ने पल्लवों की राजधानी कांचीपुरम का भ्रमण किया था? तो याद रखना है नरसिंहवर्मन प्रथम के समय में क्या किया था, बताया मैंने पिछले बार, पिछले अभी डिटेलिंग हुई है इसकी, आपका किसकी मतलब शासनकाल में आया था, तो नरसिंहवर्मन प्रथम के शासनकाल में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन से पल्लव राजा ने चालुक्य सम्राट राजा पुलकेशिन द्वितीय को पराजित करके और उनका वध करके वाट वाटपी कोंडा का खिताब, वतापी कोंड हो गए, ठीक है, वाटपी कोंडा भी होता होगा, ठीक है, तो याद रखना है, ऐसे सेंस लगा लेना है, ठीक है, वतापी कोंडा खिताब हासिल किया, तो याद रखना है आपका कौन, नरसिंह नरसिंहवर्मन प्रथम ने, है ना, हमने पढ़ा है। आगे बढ़ते हैं, महाबलीपुरम में स्मारकों के समूह को किसने बनवा बनवाया था? ठीक है भाई, महाबलीपुरम में किसने बनाया था? तो आपका पल्लवों ने बनाया था, ठीक है। महाबलीपुरम में जितने भी स्मारक बनाए कौन बनाया? पल्लवों ने बनाया। महाबलीपुरम द्वारा स्थापित किया गया था, ओके, महाबलीपुरम खालिस्तान द्वारा स्थापित किया गया था, तो किसके द्वारा? राजा राज चोल या chandragupta maurya, ये तो है ही नहीं, नरसिंह वर्मन के द्वारा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका आंसर होगा। अगला बढ़ते हैं, पल्लव वंश के कौन सा राजा sanskrit नाटक भी लिखा करते थे? ये हुई बात जोरदार, महेंद्र वर्मन प्रथम, ठीक है, ये sanskrit नाटक भी लिखा करते थे, ठीक है। और तो आप कोई शासक दिखाई नहीं दे रहा है जो कि पल्लव वंश का था, तो सीधा सीधा प्रश्न इस प्रकार से बनाया भी जा सकता है, ठीक है। आगे बढ़े, सेंस लगाना है, क्वेश्चन बनाने का तरीका भी आना चाहिए। प्रश्न क्रमांक सात है, किस पल्लव शासक ने के सॉरी किस पल्लव शासक के शासनकाल में पल्लवों और चालुक्यों के बीच लंबा संघर्ष शुरू हो गया था? ओके ठीक है, पल्लव और शासनकाल में पल्लव और चालुक्यों के बीच में लंबा संघर्ष, ओके ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। तो कौन होगा आपका लंबा, मतलब महेंद्र वर्मन प्रथम। महेंद्र वर्मन प्रथम के समय में ही क्या हो गया था आपका? लड़ाई चालू हो गया था। बताया ना कि पुलकेशिन द्वितीय के साथ लड़ाई चालू हो गया था, किसके साथ? आपका पल्लव, पल्लव और चालुक्य के बीच में। तो इसके समय में स्टार्ट हुआ था, लेकिन खत्म कौन कर दिया? नरसिंहदेव, नरसिंह वर्मन प्रथम, ठीक है। नरसिम्हा वर्मन लिखाया है, लेकिन नरसिंह वर्मन होना चाहिए, ठीक है, कोई बात नहीं। कांची का विख्यात कैलाशनाथ मंदिर किसने बनवाया था? देखो भाई, नंदीवर्मन द्वितीय, कृष्ण प्रथम, नरसिंहवर्मन द्वितीय, नरसिंहवर्मन द्वितीय ने बनाया। तो ऑप्शन से ही दिख जा रहा है क्या आपका नरसिंहवर्मन द्वितीय ने बनाया था, ठीक है। अगला है, मत्त विलास प्रहसन का लेखक कौन था? अब देखो भाई, मैंने क्या बताया था, महेंद्र वर्मन प्रथम क्या थे आपका, मतलब महेंद्र वर्मन कौन थे आपके? एक लेखक थे sanskrit के, तो महेंद्र वर्मन ने लिखा, ठीक है। तो ये सब राजाओं के बारे में जितना आप इसको रिवाइंड कर करके देखोगे बहुत अच्छी तरीके से याद हो जाएगा। इनमें से किसने महाबलीपुरम में पगोड़ा रथों का निर्माण कराया था? किसने कराया था भाई? तुरंत लगाओ, किसने लगाया था? पल्लवों ने लगाया था, मतलब बनवाया था, ठीक है। सप्त पगोड़ा मंदिर महाबलीपुरम का। महाबलीपुरम के साथ सात पैगोडा किसके द्वारा संरक्षित काल में के साक्षी हैं? ओके ठीक है भाई, किसके साक्षी हैं? पल्लवों के, ठीक है, इस प्रकार से होगा। आगे बढ़ते हैं। ये महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण किस पल्लव शासक के शासन काल में हुआ था? ठीक है भाई, देखो महाबलीपुरम का रथ मंदिर, तुरंत आंसर लगाओ, किसके शासनकाल में आए थे? नरसिंह वर्मन प्रथम के शासनकाल में, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है। उसके बाद है, किस पल्लव शासक ने सर्वप्रथम शिलाओं में उत्खनित मंदिर निर्माण करके चेत्ताकारी विरुद्ध धारण किया था? तो देखो भाई किसने कराया था, तो आपका नरसिंह वर्मन प्रथम ने।
बताया था ना कि इसने जो है आपका चेत्ताकारी विरुद्ध धारण किया था, मतलब कि उसके बहुत प्रकार से क्या किया, आपका निर्माण कार्य कराया। इस प्रकार से याद रखना है। फिर है आज का प्रश्न, निम्नलिखित में से किस पल्लव राजा की उपाधि राजसिंह थी? बहुत ही सोच समझ के उत्तर दीजिएगा, ठीक है। थोड़ा सा अपना नोट्स भी पलटा लीजिएगा, साथ में पिछले कंटेंट भी देख लीजिएगा। और जो है ये पूछा हुआ प्रश्न है, यूपीयूडीए में आपका 2006 में पूछा हुआ प्रश्न है, तो ये प्रश्न जो है आप लोगों को बनाना है और ये रहे उसके ऑप्शन। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।